पुर्वशी शेखावत सुखदेव सिंगोगामेडी की बेटी और आज यहाँ सब एकटे होए हैं क्योंकि मेरे जो पापा है सुखदेव सिंगोगामेडी उनकी गोली मार के हत्या कर दी गई है गद्दारों द्वारा और मेरे पापा ने पहले भी प्रशासन को बहुत बार कहा था कि मुझे सुरक्षा दी जाए क्योंकि मुझे बहुत धमकिया आ रही है पाकिस्तान से और भी कई देशों से और जैसे पंजाब पुलिस हैं प्रिशासन को और सबी को कि इने सुरक्षा दी जाए लेकिन कोई नहीं नहीं दी और इसी काफला अज हम सब देख सकते हैं और जैसे की मेर पापा के बहुत सारे सपने हैं जो कि मैं पूरे प्रयास करूंगी पूरे करने के लिए और उनहोंने हमेशा मुझे एक बेटे की तर मैं बेटा ही मानता हूं और हमेशा तुम्हें अगर मैं नहीं रहूं तो मेरी जगा हमेशा काम करना है और जैसे वो दिन राथ हमेशा सर्व समाज के लिए खड़े रहते थे अब उनकी जगा मेरी मम्मा वैसे तो बहुत खड़ी ही रहती है और वैसे भी वह बहुत सेंशील ह और खड़ी ही रहेंगी लेकिन मैं भी यह कह रही हूं कि जहां मेरे माताओं भेनों को और मेरे दादों साथ दादी साओं को अगर कोई को में जरूरत पड़े तो मैं रात को भी वहाँ खड़ी मिलूंगी और परिवार जैसे सुरक्षित रहें अब इन्होंने जैसे पुलिस इदर चारों तरफ देख सकते हैं पुलिस ही पुलिस है लेकिन तब इन्होंने कोई भी सुरक्षा नहीं दी गई हमें लाइक मेरे पापा को भी कोई कोई भी सुरक्षा नहीं प्रदान की गई और इसी का फलाज ही यह सब है अच्छा उर्वशी आपकी कब लास्ट आपके पापा से बात हुई थी लास्ट फॉर्थ को हुई थी फॉर्थ ओफ दिसंबर को परसो मालो तब तो मैं शायद तक स्कूल में थी और जब मैं आई तब तक तो मेरे कोई ने बताया भी नहीं और जो मेरी मम्मा थी वो भी जैपूर चली गई थी और मुझे कल पता चला था आप कि अपने बताया कि आप की जो पापा है आपको बेटा मानते हैं क्या कुछ सपने उनके थे और आप पूरा करना चाहेंगे वो बस हमेशा यही कहते थे कि राजनीति में हमेशा तुम्हें आगी रहना है और मैं यह सपना और तरह से पूरा करूँगी और मेरा एक ही गोल है जो की है पॉल्टिक्स अब मैं भी उन्हीं की जगा राजनीती में आऊंगी हाँ जरूर जैसे मेरे पापा कर्णी सेना हो या सर्व समाज हो या फिर भादरा की राजनीती हो विधान सबाचेत्र की राजनीती हो मैं हर एक चीज में अब आगे ही रहूंगी जैसे कि जो काम मेरे पापा ने किया था अब जैसे हम हर एक गरीब जो भी है दलित समाज के लोग है इनके साथ भी बहुत अत्याचार होता है उनके साथ भी हमेशा मेरे पापा खड़े रहे है तो मैं भी हमेशा खड़ी रहूंगी चाहिए वो कोई भी समाज हो मैं अभी एट्थ में हूँ और गोल मेरा यह कि अब वो है पॉल्टिक्स आपकी सिस्टर आपसे चोटी है बड़ी है नहीं वो अभी चोटी है वो फर्स्ट क्लास में अभी आपकी मम्मी से बात हुई उनकी कैसी तबियत है मम्मा से बात तो हुई थी अब उन्होंने तो यही बोला है कि ठीक है अब रोने से तो कुछ नहीं होगा अब राजनीती में यह बस आगे आना है और जो पापा ने नाम बनाया है वो हमें बना नहीं है और जैसे कि श्री राष्टी राजपुद करनी सेना है इसको आगे बढ़ाएंगे हम जैसे कि हमेशा से चलती आ रही है मेरे पापा के दुआरा अब मेरी मम्मा और मैं दोनों चलाएंगे इसे और जितने भी मेरे पापा के सपने थे उन्हें मैं पूरा करना चाहूंगी और जो भी जैसे गरीब लोग है उनकी सायता करने में तो हमेशा ही हम आगे रहे हैं और आगे भी हम करते ही रहेंगे चाहे वो कोई भी समाज के लोग हो